तो सब्सक्राइब को पताई होगा कि भारत में कोई भी बड़ा डिवलप्मेंट होता है तो वेस्टन मीडिया में इसे लेके काफी बढ़ चरके चर्चा किया जाता है। तो सब्सक्राइब को पताई होता है तो सब्सक्राइब को पताई होता है। तो वेस्टन मीडिया आउटलेट जहां पे काफी अधी खुश है तो वही पे बढ़ चरके इस ख़वर को ब्रिटेन के जेंस वीडिया हाउस के तरफ से प्रचार भी किया जा रहा है। जेंस वीडिया हाउस के हाली के एक आर्टिकल में हिंदुसन अर्णोटिक्स लिमिटेड के तरफ से डिवलफ्ट किया हुआ तेजस मार्क वान एयर क्रेप्टों के फस्ट फाइट का जहां पे जिकर किया गया तो वही पे इसी खवर के नेक्ष्ट अध्याय में जेंस अर्णोटिक्स लिमिटेड के बरिष्ट अधिकारी के बयानों को कूट करते हुए ये दावा किया गया है कि हिंदुसन अर्णोटिक्स लिमिटेड के तरफ से प्रोड्यूस किया हुआ पहला तेजस मार्क वान एयर क्रेप्ट जिसका सिरियल नंबर LA5033 था ये असल में 28 मा हाउस के आर्टिकल में ये भी दावा किया गया है कि हिंदुसन अर्णोटिक्स लिमिटेड असल में फेवरोडी 2024 तक इन यार क्रेफ्टो का डिलिवरी इंडियान यार फोर्स को करना चाहता था जबकि यार क्रेफ्टो के डिलिवरी का जो डेडलाइन था वो असल में 31 मार हारी नहीं दिया गया है लेकिन आर्टिकल में ये दावा किया जा रहा है कि इन यार क्रेफ्टो के कुछ स्पेर पार्ट के सप्लाई में शायद डिले हुआ है खास करके रश्या और यूकरेन का लड़ाई और इस्राइल और हमास के लड़ाई के कारण इस्राइल रश्या यूकरेन जैसे देशों से तेजस यार क्रेफ्टो के लिए जिन स्पेर पार्ट का सप्लाई किया जाना था उसमें डिले होने के कारण इले यार क्रेफ्टो के जो फर्स्ट फ्लाइट है और यार क्रेफ्टो के जो पोड़क्शन का डेडलाईन है उसे भारत के तरफ से किया जा रहा है कि कम से कम ऐसे चार यार día क्रेफ्टों को हिंदु स्न Aeronautics Limited के तरफ से तैयार कर लिया गया है और पाच्वा जो यार जू एरक्राफट है वो फिलाल एसम्बली लाइन में हैं और छटा यारक्रफट को भी तैयार किया जारा है और कुल मिला कि इस साल के अंत से पहले हिंदुसान अर्णोटिक्स लिमिटेड कम से कम छे ऐसे तेजस मार्क वान एयर क्राफ्टों को इंडियन यार फोर्स को सौफ़ेगा जबकि पहले बैक में दो यार क्राफ्टों को सौफने का बात कहा जा रहा है और इन दोनों यार क्राफ्टों के सारे ही इंडियन यार फोर्स के तरफ से पहला अपना तेजस मार्क वान एयर क्राफ्टों के स्क्वाडरेंट को तयार किया जाना है जबकि दोस्तों इसके साथ साथ हिंदुसान अरोटिक्स लिमिटेड इंडियन यारफोर्स को टेजस मार्क वान के ट्विन सीटर ट्रेनर यारक्राफ्टों को भी डिलेवर करने को लेके तैयारी कर रहा है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इस साल के अन्ज से पह करिवन 123 सेजस मार्केटों को साल 2018 तकerson डिलेवर करने के इराद्य के तहीट हिंदुसान अरोटिक्ष लिमिटेड आगे बढ़ रहा है और दोस्तों इसके लिए करिवन तीन प्रोडक्शन फेसिलिटी को भी तेयार किया है जिनमें 2 प्रोडक्शन फेसलिटी बैंगलोर में फुल स्केल में यार्क्रेफ्टों का पोड़क्षन कर रहा है जिसका पोड़क्षन रेट आठ आठ मतलग टोटल 16 यार्करफ पर ययर है जब कि तीस्रा पोड़क्षन फेसिलिटी नासिक में है और यह भी अपने पोड़क्शन के काम को शुरू कर चुका है और इस फेजिलिटी से जो पहला यार्क्राफ्ट है वो शायद साल 2025 के अंत या साल 2026 के शुरुवाती समय में इंडियन यार्फोर्स को डिलिवर किया जाएगा और आशा किया जा रहा है कि साल 2026 तक इंडियन यार्फोर्स के इन जो पोड़क्शन रेट है वो करीवन सालना 24 यार्क्राफ्टों के दर पे पहुँच जाएगा जबकि एडिशनल और 97 ऐसे यार्क्राफ्टों के ओर्डर को लेके तयारी किया जा रहा है और अगर इन यार्क्राफ्टों के ओर्डर जल्द ही मतलब इस साल के अंस से पहले दिया जाता है तो शायद हिंदोसार यार्दीक्स लिमिटज्ट तेजहस यार्कारफ्टों के प्रडक्शन फैसलिटीस को इंक्रीज करते हुए शालना क्भश से कम 30 यार्क्राफ्टों के धर पे इन यार्क्राफ्टों को प्रोडियूस करेगा दोस्तो इससे पहले भारत जब भी अपने एरफोर्स के एरक्राप्टों खरिता था तो आईदर रश्यन या फिर वेस्टन देशों के फ्लाटफर्म को ही खरिता था जिन कारोनों के वज़ा से ऐसे वेस्टन मीडिया हाउस के आका कह जाने वले कमपनियों को काफी अधिक फा हेलिकॉफटर भी है अब लोगों को पता ही होगा कि कुछ दिनों से चाइना के मीडिया में एक नया अटैक हेलिकॉफटर को लेके काफी अधिक आर्टिकल बाहर आ रहा है और कई सारे बिदेशी आउटलेट में भी इन आर्टिकलों को हाइलाइट करते हुए दावा किया झा रहा है कि चाइना के दवारा और एक नया अटैक हेलिकॉफटर को तयार कर लिया गया है जो कि सायद एक हेविवेट हेलिकॉफटर हो किया जा रहा है कि चाइना के द्वारा एक नया हेविवेड हेलिकॉफटर का डिवलप्मेंट किया गया है और इन इमेजों को एनलाइज करते हुए एक्सपर्टों के तरफ से भी कन्फर्म किया जा रहा है कि चाइना जिन हेलिकॉफ्टरों का डेवलप्मिंट किया है या करने का दावा कर रहा है वो असल में इससे पहले चाइनीज एर्फोर्स में इस्तेमाल होने वाले Z10 जैसे हेलिकॉफ्टरों के मुकाबले में कोफी है जिसे आइदर चाइना के द्वारा रश्या से टेक्मोलोजी को चुरा के बनाया गया होगा या फिर रश्या के तरफ से चाइना को इन हेलिकॉफ्टरों को बिनाने के लिए मदद किया गया होगा और आप लोगों के जानकारी के लिए बतादू की MI-28 हो या फिर Apache ह हिलिकॉफटर हो ये असल में 10 से 12 तन maximum take off weight category का हिलिकॉफटर है मतलब दोस्तों चाइना के ये नया हिलिकॉफटर जिसे कि Z21 कहा जा रहा है ये शाइद इतने ही maximum take off weight वाला हिलिकॉफटर हो जबकि इस से पहले जो Z10 हिलिकॉफटरों को चाइना के तरफ से निर्मान किया ग चाइना अपने बेड़े को मजबूत करेगा और उपर से इन हेलिकॉफटरों में शायद स्टेल्फ फिचर भी है जो कि इन हेलिकॉफटरों के फर्फॉर्मेंस को बढ़ाएगा और इससे चाइनीज यार फोर्स के जो हेलिकॉफटर उसके रैडर सिगनेचर या फिर कहे तो दुश्मनों के द्वारा डिटेक्ट होने का संभावनाए कम होगा हाला कि दोस्तों इस तरीके का दावा इससे पहले जेक टेन हेलिकॉफटरों को लेके वी किया गया था लेकिन जब ये हेलिकॉफटर हकीकत का शकल लिया तब ये सभी दावे धराशाई हो गया था फिलाल के शोशल मीडिया में वाइरल करके एक तरीके से हाइक फैदा किया जा रहा है और जेंस मीडिया जैसे मीडिया आउटलेट के तरफ से चाइना के इस सोशल मीडिया वरफेर में भी अपने आपको एक तरीके से चाइना को इस्तेमाल करने का मौका दिया जा रहा है और जेंस इसके बारे में रियल में जानकर ये मिल सकेगा जबकि J10 जैसे हिलिकॉफटरों को अगर देखा जाये तो इसे लेके भी चाइना के तरफ से लगवग इसी तरीके का दावा किया जाता था लेकिन जब चाइना इन हिलिकॉफटरों को टेस्ट करने के लिए पाकिस्तान को बूरी में अब पाकिस्तान के दुआरा चाइना के J10 जैसे हिलिकॉफटरों को भी खरिदा जा रहा है तो आप लोगों को क्या लगता है कि शोशल मीडिया में चाइना के तरफ से जो प्रपगंडा किया जा रहा है क्या इसमें कुछ वेस्टन देशों के मीडिया के तरफ स भी चाइना को मदद किया जा रहा है या नहीं कॉमेंट करके अपने राय अवश्चत दीजिए दोस्तों आज के इस वीडियो को यही फेही करते समापत किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो मिलेंगे तब तक के लिए जैहिंद बंदे मातरम